Hello, welcome to let's chem. तो आज हम पढ़ेंगे क्या, ligand field theory. Ligand field theory या इसको हम क्या बोलते हैं, एडजस्टेड सीएफटी, ठीक है। तो एडजस्टेड सीएफटी भी बोलते हैं, ligand field theory भी बोलते हैं, ठीक है। तो इस थ्योरी की खासियत क्या है हमारे पास, तो अगर मैं एस सी एन की बात करूँ, किसकी बात करूँ, एस सी एन नेगेटिव की बात करूँ, ठीक है। इसमें होता क्या है, अगर एस हमारा मेटल के साथ बॉन्ड बना रहा है, एस हमारा क्या हो रहा है, मेटल के साथ बॉन्ड बना रहा है, तो ये ये क्या होता है, वीक फील्ड लिगेंड की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है, वीक फील्ड लिगेंड की तरह। और अगर नाइट्रोजन हमारा क्या होता है, अगर लिगेंड के साथ बॉन्ड बना रहा है तो ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह काम करता है। तो असल में ऐसा हुआ क्यों, अगर मैं एन ओ टू नेगेटिव की बात करूँ, एन ओ टू नेगेटिव की बात करूँ, अगर नाइट्रोजन बॉन्ड बनाता है तो हमारा क्या होता है, weak field ligand, sorry strong field ligand की तरह करता है, और जब ओ नेगेटिव बनाता है तो वीक फील्ड लिगेंड की तरह काम करता है। तो ऐसा क्यों होता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड वीक फील्ड ये क्या चीज़ है, इसमें डेल ओ की वैल्यू ज़्यादा क्यों होती है, कम क्यों होती है। तो सीएफटी ने बताया था कि डेल ओ की वैल्यू ज़्यादा होती है स्ट्रॉन्ग फील्ड में, वीक फील्ड में कम होती है। तो असल में ये कम और ज़्यादा होती क्यों है, तो ये बिल्कुल किसने पढ़ा था, एलएफटी ने पढ़ा था। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग थ्योरी है, बिल्कुल अच्छे से देखिएगा, यहाँ से हमारा क्वेश्चन बन, बनते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले, पहले पढ़ेंगे हम किसमें, ऑक्टाहेड्रल केसेस में। सबसे पहले पढ़ते हैं हम किसमें, ऑक्टाहेड्रल के लिए पढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं हम सिग्मा बॉन्डिंग के लिए। सबसे पहले ऑक्टाहेड्रल में देखते हैं हम सिग्मा बॉन्डिंग के लिए। ऑक्टाहेड्रल में सिग्मा बॉन्डिंग का मतलब क्या है कि मेटल और लिगेंड के बीच पहले क्या बन रहा है हमारा, सिग्मा बॉन्ड बन रहा है हमारा। मेटल और लिगेंड के बीच क्या बन रहा है हमारा, सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। तो इससे पहले एक चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर मैं बात करूँ मेटल ऑर्बिटल, अगर मैं बात करूँ मेटल ऑर्बिटल और जो इसकी सिमेट्री होती है, अब इसकी सिमेट्री ऐसे क्यों हुई, कैसे हुई, ये सारा ग्रुप थ्योरी में पढ़ना है हमें, एलएफटी से मतलब है, तो उसके लिए हमें ये चीज़ थोड़ा देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो मेटल में कौन कौन से ऑर्बिटल होते हैं, एस, पी और डी होते हैं, ठीक है। तो जो हमारा लीग एक सीएफटी थी उसने सिर्फ क्या बताया था, डी ऑर्बिटल में स्प्लिटिंग होती है, ठीक है। लेकिन ligand field theory S, P और डी तीनों ऑर्बिटल को कंसिडर करती है, ठीक है। इसीलिए सबसे अच्छी थ्योरी है सी एफ, एल एफ टी, ठीक है। तो जो मेटल ऑर्बिटल होता है वो उसमें क्या होता है, एस होता है हमारे पास, ठीक है। तो इसके लिए जो सिमेट्री होती है इसको बोलते हैं हम क्या, ए वन जी। इसको क्या बोलते हैं हम, ए वन जी बोलते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत। जो पी होता है, पी के लिए क्या होता है, टी वन you, ठीक। और डी होता है ये तो हमें पता है क्या, टी टू जी और ई जी, टी टू जी और ई जी, इसकी सिमेट्री ये होती है भाई, ठीक है। तो मेटल ऑर्बिटल ये है हमारे पास, यहाँ पे इनकी सिमेट्री ऐसे होती है, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज़, अब हमारे पास जो मेटल होते हैं कौन कौन से जो ऑर्बिटल होते हैं हमारे पास सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है। तो एक तो बनाता है एस ऑर्बिटल सिग्मा बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। तो एस में एक ही ऑर्बिटल होता है, एक बनाता है पी ऑर्बिटल सिग्मा बॉन्ड। तो पी में कौन कौन से होते हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, ये तीनों को तीनों हमारे सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं। अब डी में कितने होते हैं हमारे पास, डी में दो होते हैं, कितने पांच होते हैं हमारे पास, D X Y, D Y Z, D Z X, D X two Y two, D Z square. पर सिग्मा बॉन्ड कौन बनाता है, तो ऑक्टाहेड्रल के केसेस में हमने पढ़ा था, तो लिगेंड आते हैं किसकी तरफ आते हैं, D X square Y square और डी जेड स्क्वायर की तरफ आते हैं, तो इसलिए सिग्मा बॉन्ड वो बनाते हैं लिगेंड की, लिगेंड से, ठीक है। तो सिग्मा बॉन्ड कौन बनाता है, D X square Y square और डी जेड स्क्वायर, और इनको क्या बोलते हैं हम, ई जी। तो जो ई जी वाले होते हैं वो हमारे सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है। तो जो बाकी जो पाई बॉन्ड बनाएंगे, पाई बॉन्ड का अभी केस पढ़ेंगे आगे, तो पाई बॉन्ड जो पढ़ाएंगे बनाएंगे वो कौन होंगे, टी टू जी वाले होंगे, D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स। तो ये होंगे, ये क्या करते हैं हमारे पास, ये बनाते हैं क्या, पाई बॉन्ड बनाते हैं। ये हमारे पास क्या बनाते हैं, पाई बॉन्ड बनाते हैं। तो इतनी बात ध्यान ध्यान रखना कि जो सिग्मा बॉन्ड होंगे वो एस पी और ई जी वाले जो होंगे ऑर्बिटल, वो हमारे क्या बनाएंगे, सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं भाई, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक। अब जो लीगैंड होते हैं हमारे पास, लीगैंड जैसे मान लेते हैं हम क्या, नॉर्मली एक सी एल नेगेटिव लीगैंड मान लेते हैं, ठीक है। तो जो इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, अगर मैं पूरा की बात करूँ, one S two, two S two, two P six और इसमें क्या होता है थ्री एस टू और three P six. C L negative का मतलब एक इलेक्ट्रॉन और आ जाएगा इसमें, पूरा सी एल नेगेटिव मतलब पूरा पूरा क्या है फुल फिल है, तो थ्री पी सिक्स आ जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं। तो इसमें क्या होता है थ्री डी भी तो होता है, ठीक है। तो ये होता है हमारे पास, तो ये हमारा फुल फिल है, ये ऑर्बिटल हमारे बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। तो अगर लीगेंड की बात करूँ तो इसमें सिग्मा कौन कौन सा सिग्मा है हमारे पास जो बॉन्डिंग बना रहे हैं, तो एक है एस वाले, तो एस वाले हमारे पास, पी वाले हमारे पास और डी वाले हमारे पास, तो थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी हमारे पास, ठीक है। और डी में भी कौन सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे हमारे पास। अब एक चीज़ ध्यान रखना कि जब भी ऑर्बिटल की मिक्सिंग होती है, जब भी दो ऑर्बिटल की मेटल और लिगेंड आपस में मिक्स करेंगे तो सेम सिमेट्री वाले ही आपस में कंबाइन करते हैं। तो यहाँ पे अगर ईजी वाले ईजी वाले सिग्मा बॉन्ड बना रहे हैं तो इसके साथ जो सी एल नेगेटिव वाले होंगे उसके भी ईजी ही इसके साथ कंबाइन करेगा, ठीक है। तो इसमें थ्री डी में जो लेंगे हम वो ईजी ही है, इसके साथ क्या करेगा, कंबाइन करेगा। लेकिन यहाँ पे जो होता है क्या, ईजी और टी टू जी दोनों होते हैं ना हमारे पास, लेकिन अगर कंबाइन की बात करेंगे तो ईजी और ईजी आपस में कंबाइन करते हैं। तो इतनी बात आपको समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जो मेटल में जो मेटल होता है, मेटल का क्या होता है, थ्री डी फिर फोर एस और फोर पी। मेटल के पास क्या होता है बैलेंस में थ्री डी, फोर एस और फोर पी होते हैं। अगर हम किसकी बात करें, थ्री डी ट्रांजिशन एलिमेंट की बात करें, अगर फोर डी ट्रांजिशन एलिमेंट की बात करें तो उसमें क्या होता है फोर डी, फाइव एस और फाइव पी, ये होते हैं हमारे पास, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो डी होता है उसको अगर हम ऐसे लिखें एन माइनस वन डी, इसको लिखे एन एस और इसको लिखे एन पी, तो ये चल सकता है अगर हम मेटल मेटल को ऐसे दिखाएं हम, क्यों, क्योंकि एन की वैल्यू अगर हम क्या रखेंगे फोर रखेंगे तो यहाँ पे थ्री डी आ जाएगा, फोर एस फोर पी आ जाएगा, थ्री डी ट्रांजिशन एलिमेंट। अगर हम एन की वैल्यू फाइव रखेंगे तो वो हमारा फोर डी ट्रांजिशन एलिमेंट आ जाएगा। तो ऐसे हम एम की वैल्यू, एम की हम क्या दिखा सकते हैं, ऐसे दिखाते दिखा सकते हैं, ठीक है। तो एनर्जी किसकी ज़्यादा होती है, इस वाले की ज़्यादा एनर्जी होती है, फिर इसकी होती है, फिर इसकी होती है, सबसे कम एनर्जी इसकी होती है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम दिखाना, हमने क्या दिखाना है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम दिखाना है, जिससे हमें डेल ओ का अंतर क्या होगा पता चल पाएगा, ठीक है। तो ये हो गया एनर्जी का ऑर्डर, ये आपका क्या हो गया, आपका ये हो गया आपका एनर्जी का ऑर्डर, ठीक है। तो ई का ऑर्डर लिख लिख देते हैं। ये हो गया हमारा एनर्जी का क्या है, मतलब ये ऊपर ऊपर के लिए एनर्जी हमारी क्या हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हमने, यहाँ पे हमारे किसके लिए, मेटल के लिए, ठीक। अगर यहाँ पे बात करें हम तो ये हो गया हमारा किसका ऑर्डर, कि ये भी एनर्जी का ऑर्डर है, लेकिन ये किसके लिए हमारे पास, लिगेंड के लिए। किसके लिए हमारे पास, लिगेंड के लिए, ठीक है। अब देखो लिगेंड में कौन कौन से होते हैं हमारे पास, तो सी एल नेगेटिव में अभी हमने देखा था क्या होता है हमारे पास, थ्री एच टू और थ्री पी सिक्स होता है और थ्री डी होता है इसमें। तो three S two, three P six, three D होता है, मतलब एनर्जी किसकी ज़्यादा होती है, डी की, फिर इसकी और फिर इसकी होती है, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अब आपको पता है कि जो मेटल के जो सिग्मा, मेटल के जो हैं वो सिग्मा कौन कौन से बनाते हैं, एक तो एस वाले बनाते हैं, एक तो कौन बनाते हैं, एस वाले सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं। तो एस वाले का मतलब, एस वाले का मतलब ए वन जी, एस वाले का मतलब ए वन जी। दूसरा बनाते हैं पी वाले बनाते हैं, तो पी वाले का मतलब क्या हो जाएगा हमारे पास, पी वाले का मतलब टी वन यू, पी वाले का मतलब टी वन यू और N minus one D, D का मतलब क्या हो जाएगा हमारा ई जी वाले, जो ई जी वाले होते हैं वो हमारे पास बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मेटल का दिखा दिया, माना मेटल का ये है हमारे पास, मेटल का ये है हमारे पास। तो यहाँ पे कौन कौन से हमारे पास, यहाँ पे हमारे पास, इसको अगर मैं हटा दूँ, इसको अगर मैं हटा दूँ अब, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास ये हो गया आपका मेटल का तीन। सबसे ज़्यादा एनर्जी किसकी होती है, सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है टी वन यू, पी वाले की एनर्जी ज़्यादा होती है। फिर होती है एस वाले की ए वन जी, ठीक है, और फिर उसके नीचे एनर्जी होती है किसकी, ई जी की एनर्जी होती है। फिर इसके नीचे होती है किसकी एनर्जी, ई जी। और यहाँ पे डी ऑर्बिटल में होता है क्या वैसे, ई जी और टी टू जी दोनों होता है। क्या होता है यहाँ पे, ई जी और टी टू जी दोनों होते हैं ना, लेकिन ई जी ही सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, मतलब ई जी यहाँ पे ओवरलैप करेंगे, ठीक है, इतना ध्यान रखना है, ठीक। अब माना ये यहाँ पे लिगेंड की, ये होगी लिगेंड की एनर्जी। यहाँ पर लिगेंड की एनर्जी नीचे क्यों होती है हमारे पास, क्योंकि ये ध्यान रखना लिगेंड हमारे पास नीचे इसलिए होता है क्योंकि लिगेंड हो गया क्या हमारे पास, जैसे सी एल नेगेटिव हो गया, एफ नेगेटिव होता है, तो ये फुलफिल होता है, ये क्या होता है, फुलफिल स्टेबल होता है, तो इसकी एनर्जी क्या होती है, कम की कम होती है, ठीक है। तो मेटल से लिगेंड की एनर्जी हमेशा क्या होगी, कम होगी। इतनी बात आप अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है। थोड़ा सा इसको ऊपर बना लेंगे, ऊपर इसलिए बनाएंगे जिससे हमारा क्या होगा, डायग्राम अच्छे से बन जाए। तो ये हो गया हमारा लिगेंड। लिगेंड के पास होता है क्या क्या हमारे पास, लिगेंड के बाद होता है हमारे पास A one U, T one U और ई जी। ई जी हमारा ओवरलैप करेगा, ठीक है। इसके पास भी E G plus T two G दोनों होगा, लेकिन हमारा ओवरलैप कौन करेगा, ई जी करेगा, ठीक। तो इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक। चलिए अब एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पे हमारे पास क्या बनेंगे, जब ये दोनों ओवरलैप करेंगे तो होगा क्या हमारे पास, ओवरलैप के बाद एक कुछ बनेगी एंटी बॉन्डिंग, कुछ बने कुछ बनेंगे बॉन्डिंग ऑर्बिटल, कुछ बनेंगे एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल। ये हमने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम में पढ़ रखा है, ठीक है। तो जब एंटी बॉन्डिंग, जब हमारे बॉन्डिंग वाले ऑर्बिटल बनेंगे तो बॉन्डिंग वाले ऑर्बिटल की जो एनर्जी होगी किसके सिमिलर होगी, किसके नज़दीक है वो, किसके नज़दीक है, लिगेंड के नज़दीक है। तो जो भी हमारे बॉन्डिंग ऑर्बिटल बनते हैं उनको हम दिखाएंगे किसके बेस पे, उनको दिखाएंगे हम लिगेंड के बेस में। और जो हमारे एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल बनेंगे उनकी एनर्जी किसके करीब होगी, इसके करीब होगी, ठीक है, मेटल के करीब। तो जो हमारे एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल होंगे उनकी, उनको हम दिखाएंगे किसके बेस पे, इसके बेस पे दिखाएंगे, ठीक है। तो कैसे दिखाते हैं अब देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास ये देखिएगा कि हमने बॉन्डिंग वाले किसके बेस पे दिखाने हैं, इसके बेस पे दिखाने हैं। किसके बेस पे, यहाँ दिखाना है ना हमने लिगेंड के बेस में। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले ध्यान रखना सबसे कम एनर्जी किसकी होती है, सबसे पहले कम एनर्जी किसकी होती है, पहले आता है एस, फिर पी, फिर डी। सबसे कम एनर्जी होती है एस वाले की, मतलब ए वन you वाले की सबसे कम एनर्जी होती है, तो वो जाएगा सबसे नीचे। यहाँ पे इनमें सबसे एनर्जी कम किसकी होती है, ए वन you वाले की, तो हमने बॉन्डिंग वाला इसके बेस पे दिखाना है, तो ए वन you वाला जाएगा सबसे नीचे। तो ये हो गया A one G, sorry A one G होगा यहाँ पे, ठीक है, ये मैंने गलत बोला था, ए वन जी होगा, ठीक है। तो ए वन जी वाले की एनर्जी सबसे कम होगी, तो ये दोनों आपस में ये होगा यहाँ पे, ये होगा, और इनकी एनर्जी सबसे कम हो जाएगी और ये हो जाएगा ए वन जी। कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। तो ये ए वन जी का बॉन्डिंग ऑर्बिटल बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको नीचे क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे बॉन्डिंग, जो हमारा बॉन्डिंग वाले ऑर्बिटल होंगे उन, उनको हम किसके बेसिस पे दिखाते हैं, लिगेंड के बेसिस पे दिखाते हैं। तो यहाँ पे लिगेंड की सबसे, लिगेंड में सबसे कम एनर्जी किसकी, ए वन जी की, तो ये दोनों आपस में ओवरलैप करेंगे, सबसे कम होगा। तो एक चीज़ हमें ध्यान रखना, सेम सिमेट्री वाले ही आपस में ओवरलैप करते हैं, ठीक है। ए वन जी के बाद किसके एनर्जी, एनर्जी ज़्यादा होती है, टी वन you की। किसकी एनर्जी ज़्यादा होती है, टी वन you मतलब पी वाले की। तो ये होगा टी वन you यहाँ से करेगा ओवरलैप, ये दोनों आपस में ओवरलैप करेंगे, टी वन you और ये होगा, ठीक है। तो पी में कितने हैं हमारे पास एटॉमिक ऑर्बिटल, तीन होते हैं, तो यहाँ पे हम क्या बनाएंगे, तीन बनाएंगे, कोई दिक्कत तो नहीं। तो ये बन गया हमारा क्या, टी वन you का बॉन्डिंग ऑर्बिटल, ठीक। इसके बाद हमारा क्या होगा, यहाँ पे इजी है, यहाँ पे जो हमारा इजी ही सिग्मा बॉन्ड बनाता है, तो इजी इसका और इसका इजी ओवरलैप करेंगे करके ये हमारा बना लेगा क्या, ये हमारा बना लेगा इजी। और इजी में कितने होते हैं हमारे पास, दो होते हैं इजी में एटॉमिक ऑर्बिटल। तो ये बन जाएगा हमारा बॉन्डिंग वाला, कोई दिक्कत तो इसमें नहीं है, ठीक है। तो ये बन गया हमारा इजी, ये बन गया हमारा टी वन you और ये बन गया हमारा ए वन जी वाई, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, ठीक है। अब बनाएंगे हम बॉन्डिंग ऑर्बिटल। तो बॉन्डिंग ऑर्बिटल किसके बेस पे बनते हैं, हमारे बनते हैं मेटल के बेस में, ठीक है। तो सबसे कम एनर्जी किसकी है, इजी वाले की, ठीक है। तो इजी बनेगा यहाँ, सबसे ज़्यादा जिसकी होगी वो जाएगा सबसे ऊपर, ठीक है। तो सबसे पहले टी वन you वाला दिखा देते हैं, टी वन you वाला जाएगा सबसे ऊपर, तो ये बना देते हैं टी वन you वाला गया सबसे, ये गया टी वन you वाला। टी वन you का मतलब क्या होता है, पी ऑर्बिटल, तो पी में होते हैं तीन, तो वन टू थ्री, और यहाँ का टी वन you ये आ जाएगा, ये टी वन you आपस में, तो ये बन गया टी वन you का anti bonding, T one U का एंटी बॉन्डिंग, ठीक है। इसके बाद ए वन जी है, तो इसका भी ए वन जी, इसका भी ए वन जी ओवरलैप करेगा, तो ये हो गया, ये बन गया भाई ए वन जी में एक ही होता है, एस ऑर्बिटल है, तो ये हो गया एक, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, ठीक है। इसके बाद आता है इसका ईजी और इसका ईजी, तो इसका ईजी करेगा यहाँ पे ऐसे, तो ये आया इसका ईजी, ठीक है, ये हो गया ईजी स्टार, ये हो गया ए वन जी स्टार, तो ये हो गया यहाँ पे ऐसा बन गया। तो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा ये एटॉमिक और ये जो हमारे ऑर्बिटल बने वो कैसे कैसे बने, ओवरलैप किस किस टाइप से हुए, ठीक है। अब जो टी टू जी है वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहा है, नहीं कर रहा ना पार्टिसिपेट, तो टी टू जी हो जाएगा हमारा नॉन बॉन्डिंग, मतलब यहाँ पे ये टी टू जी थे, तीन ऑर्बिटल थे जो उन्होंने बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट ही नहीं किया, ठीक है, तो उनकी एनर्जी ना तो बढ़ेगी ना डिक्रीज होगी, ठीक है, इतना आपको पता है। तो ये आ गया हमारा क्या, टी टू जी, ठीक है। तो अब आपको पता है कि जो हमारा क्या होता है, जो हमारा स्प्लिटिंग होती है, स्प्लिटिंग होने के बाद जो एनर्जी गैप होता है उसको बोलते हैं हम डेल ओ, तो वो किसके बीच होता है, टी टू जी और ई जी के बीच होता है, ठीक है। यहाँ पे ये होता है टी टू जी नीचे रहता है और ई जी ऊपर रहता है, ठीक है। तो टी टू जी और ई जी यहाँ पे नहीं बता सकते हम एनर्जी गैप, टी टू जी और ई जी इसके बीच एनर्जी गैप बताना हो, एंटी बॉन्डिंग हमें मतलब नहीं है, हमें पता है टी टू जी और ई जी के बीच गैप होता है। तो यहाँ पर डेल ओ होता है हमारे पास, ये इसको बोलेंगे हम डेल ओ। तो यहाँ पे स्प्लिटिंग एनर्जी कितनी होगी हमारे पास, ये होगी डेल ओ, ठीक है। तो यहाँ पे स्प्लिटिंग थोड़ा ज़्यादा है, स्प्लिटिंग थोड़ा यहाँ पे ज़्यादा है, ठीक है, इतना ये ध्यान रखना। तो अगर कभी सिग्मा बॉन्डिंग वाले होंगे तो सिग्मा बॉन्डिंग वाले के लिए क्या होगा हमारे पास, डेल ओ हमारे पास इतना होगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई, ठीक है। अब देखना हमने पाई डोनर और पाई एक्सेप्टर के लिए, उसके बाद कंक्लूजन निकालेंगे कहाँ पे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा, कहाँ पे वीक फील्ड होगा, क्यों होगा, क्योंकि डेल ओ के वजह से होगा, ठीक है। तो आप ये देख लेना ध्यान कि डेल ओ कितना है यहाँ पे, ठीक। तो आप आपको ये समझ में आ गया कैसे कैसे हमने ये डायग्राम बनाया। तो आपको क्या है, पाई बॉन्डिंग के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए पाई डोनर क्या हुआ और पाई एक्सेप्टर क्या हुआ, ठीक है। तो पाई डोनर का मतलब हमारे पास क्या है, सबसे पहले तो हमारे पास सिग्मा बॉन्ड बनेगा। सबसे पहले क्या होगा, हमारा सिग्मा होगा, ठीक है। इतना आपको सबसे पहले पता होगा, सबसे पहले हमारा सिग्मा बनता है, ठीक है। तो जब हमारे पास सिग्मा बन गया तो जो हमारा डोनर एटम होगा, सिग्मा कैसे बनाएगा, उस पर लोन पेयर होगा तो उसने सिग्मा बना दिया, ठीक है। तो जो डोनर एटम होगा, लिगेंड होगा हमारे पास, उसमें एटलीस्ट टू इलेक्ट्रॉन पेयर होना चाहिए हमारे पास on the donor atom. Donor atom के पास दो इलेक्ट्रॉन पेयर होना चाहिए, मतलब एक तो उसने डोनेट कर दिया, उसके बाद उसके बाद एक और इलेक्ट्रॉन पेयर बचे जो डोनेट कर सकता है, तो इसको बोलते हैं पाई डोनर हमारे पास, ठीक है। और इस टाइम पे metal is in high oxygen state में होना चाहिए, मतलब मेटल जितने ज़्यादा ऑक्सीजन स्टेट में होगा उतनी ज़्यादा मेटल के पास वैकेंट स्पेस होगा ना, स्पेस उतना ज़्यादा होगा उसके पास, ठीक है। तो इसलिए मेटल डोनेट, जो डोनर एटम है वो डोनेट कर सकता है मेटल को, ठीक है। तो इसको बोलते हैं पाई डोनर, ठीक है। जैसे ये एग्जांपल है C L negative, B R negative, I negative, इनके पास क्या होता है, मिनिमम दो हमारे पास क्या होते हैं, डोनर एटम होते हैं, ठीक है। पाई एक्सेप्टर के लिए क्या होगा हमारा, पाई एक्सेप्टर के लिए हमारे पास क्या होगा, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन पेयर होना चाहिए डोनर एटम के पास, कि मतलब अगर दूसरा अगर उसके पास इलेक्ट्रॉन पेयर हो वो तो डोनेट करना चाहेगा, तो वो किसमें आ जाएगा, पाई डोनर वाली कंडीशन में आ जाएगा, ठीक है। तो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन पेयर होना चाहिए जिससे वो सिग्मा बॉन्ड बना सके, ठीक है। उसके बाद क्या होना चाहिए, जो हमारे पास डोनर एटम होना चाहिए उसमें सिग्मा स्टार, पाई स्टार और वैकेंट डी ऑर्बिटल, ये इन तीनों में से एक चीज़ होनी चाहिए जिससे वो क्या हो, पाई एक्सेप्ट करे, मतलब इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सके, मेटल इलेक्ट्रॉन दे सके, ठीक है। और इसमें मेटल क्या होना चाहिए, लो ऑक्सीजन स्टेट में होना चाहिए, मतलब मेटल के पास ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे, को लो हाई ऑक्सीजन स्टेट में होगा तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन उसने दिए होंगे, अगर लो ऑक्सीजन स्टेट में होगा तो उस मतलब उस पर इलेक्ट्रॉन पहले से अवेलेबल है, जैसे ही उसने सिग्मा बॉन्ड बनाया तो मेटल के बाद लिगेंड पर्याप्त हो गए, उसके बाद वो डोनेट करने लग जाएगा किसको, लिगेंड को, तो उसको बोलेंगे पाई एक्सेप्टर, मतलब डो-, डोनर एटम लिगेंड के पाई एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है। और एग्जांपल जैसे C N negative, C O, N O, P R three, N O two negative, ये सारे एग्जाम्पल है इसके, ठीक है। तो आपको पाई एक्सेप्टर और पाई डोनर आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं क्या उसका एमओ डायग्राम, उसमें जो डेल ओ होता है हमारा, स्प्लिटिंग होती है हमारे पास, किसमें ज़्यादा होती है किसमें कम होती है, उसके बाद ओवरऑल हम क्या निकालें, कंक्लूजन निकालेंगे, ठीक है। अब आते हैं पाई डोनर पे हमारे पास, ठीक है। तो पाई डोनर पे आते हैं हमारे पास, तो इसके लिए एमओ डायग्राम बनाएंगे। तो यहाँ पे सिग्मा बॉन्डिंग हो चुकी है हमारे पास, ठीक है। उसके बाद हमने पाई डोनर वाला देखते हैं, ठीक है। तो हमारा सिग्मा बॉन्ड कंटेन नहीं, सिग्मा बॉन्डिंग वाले ऑर्बिटल हमने देखने नहीं है, ठीक है। तो जो हमारे पास पाई डोनर का मतलब क्या होगा, हमारे पास जो डी है, जो हमारे पास मेटल है, उसके पास क्या होंगे हमारे पास टी टू जी और होगा हमारे पास क्या, ईजी। तो आपको पता है टी टू जी की एनर्जी कम होती है, ईजी की एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे बॉन्डिंग कौन बनाएंगे हमारे पास, क्योंकि टी टू जी किसने बनाया, ईजी वालों ने तो हमारे पास क्या कर दिए, ईजी वालों ने तो हमारे पास क्या कर दिए हैं, तो ईजी वालों ने तो हमारे पास क्या बनाया, सिग्मा बॉन्ड बना लिए हैं, ठीक है। तो टी टू जी वाले तो आपके पास क्या होता है, पाई बॉन्ड बना सकते हैं, टी टू जी वाले हमारा पाई बॉन्ड बना सकते हैं, D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स वाले इन्होंने तो सिग्मा बॉन्ड बना लिए हैं, ठीक है। अब लिगेंड के पास क्या होंगे, लिगेंड के पास भी क्या होंगे, ईजी और टी टू जी हैं, लिगेंड के पास भी क्या है, ईजी और टी टू जी हैं भाई, डी ऑर्बिटल वाले। यहाँ पे ईजी ने हमारे पास क्या होगा, सिग्मा बॉन्ड बना लिया, ईजी ने हमारे पास सिग्मा बॉन्ड बना लिया, मतलब लिगेंड के बाद टी टू जी है जो हमारे पास क्या बनाएगा, पाई बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। तो लिगेंड के बाद टी टू जी है पाई बॉन्ड बनाने वाला, इसके बाद इसके पास भी टी टू जी है पाई बॉन्ड बनाने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा किसके उसके नीचे, यहाँ पे आपको पता है कि यहाँ पे आता है हमारे पास जो बॉन्डिंग वाले हैं वो किसके किसके उसमें आते हैं हमारे पास, लिगेंड के उससे देखे जाते हैं, ठीक है। तो इसकी एनर्जी इतनी कम हुई है हमारे पास, तो ये हो गया टी टू जी, ये हो गया हमारे पास टी टू जी हो गया, ठीक है। और यहाँ पे अगर ये जाएगा जब, तो यहाँ पे ये जाएगा क्या, ये जाएगा आपका टी टू जी, ये हो जाएगा टी टू जी स्टार हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। एंटी बॉन्डिंग हुआ, ठीक है। ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि क्यों नहीं जाएगा ज़्यादा ऊपर, क्योंकि इसके कंपेरेबल एनर्जी होनी चाहिए। यहाँ पे ये इसके कंपेरेबल एनर्जी है, इसीलिए जो बॉन्डिंग वाले हैं उनको हम लिगेंड के बेस में देखते हैं और एंटी बॉन्डिंग वालों को हम क्या देखते हैं, मेटल के बेस में देखते हैं, ठीक है। इतनी आपको बात समझ में आ गई होगी। तो ये हो गया आपका मेटल का, ये हो गया आपका लिगेंड का, कोई दिक्कत तो नहीं। अब आपको पता है इजी हमारे पास क्या कर रहा है, कोई बॉन्ड नहीं बना रहा है। इजी हमारे पास क्या कर रहा है, कोई भी बॉन्ड नहीं बना रहा है। तो इजी वाले जो ऑर्बिटल होंगे, सॉरी टी टू जी में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं हमारे पास एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे टी टू जी में तीन एटॉमिक ऑर्बिटल होंगे। ईजी में कितने होते हैं, दो होते हैं। तो यहाँ पे कोई भी बॉन्ड नहीं बनाएंगे वो, तो ये नॉन बॉन्डिंग में रहेंगे। क्या रहेंगे, नॉन बॉन्डिंग में रहेंगे। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ पे ईजी वाले कोई भी बॉन्ड नहीं बना रहे हैं, ठीक है। तो ये इनकी एनर्जी ना तो घटेगी ना तो बढ़ेगी। इतनी बात आपको समझ में आ गई, ठीक है। तो यहाँ पे जो पहले डेल ओ था हमारे पास, ईजी और टी टू जी में जो पहले डेल ओ था, जो पाई डोनर एटम है हमारे पास, पाई डोनर एटम है, उन्होंने जो अब जो डेल ओ हमारे पास, ये तो ये इजी स्टार है, तो मैंने आपको बोला है कि हमें स्टार से मतलब नहीं होता है, हमें टी टू जी और ई जी के बीच का गैप देखना होता है, टी टू जी नीचे और ई जी ऊपर। तो इसके बीच का गैप देखिए यहाँ पे, इसके बीच का गैप क्या होगा, इतना कम हो गया हमारे पास, और डेल ओ यहाँ पे क्या है, बहुत ही ज़्यादा कम हो गया हमारे पास। और डेल ओ यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कम है, कब, जब पाई डोनर एटम वालों, जब पाई डोनर एटम है, जब लिगेंड हमारे पास क्या है, पाई डोनर है हमारे पास, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अब अगर मैं आता हूँ पाई एक्सेप्टर के पास, अगर मैं किस में आता हूँ, पाई एक्सेप्टर की बात करता हूँ, ठीक है। अब आते हैं हम किसमें, पाई एक्सेप्टर की। इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखेगा, ठीक है। तो इसलिए ligand field theory बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग भी है, ठीक है। आते हैं पाई एक्सेप्टर लिगेंड की तरफ, ठीक है। तो पाई एक्सेप्टर लिगेंड का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे हमारे पास क्या है, यहाँ पे हमारा मेटल का है टी टू जी और ई जी है हमारे पास, कोई दिक्कत इसमें नहीं है भाई, ठीक है। टी टू जी ईजी है। अब ये ध्यान रखना, जो लिगेंड था यहाँ पे, इसने क्या करना है, पाई एक्सेप्ट करने हैं। मतलब यहाँ पे इसको एक्सेप्ट करने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है, क्योंकि ये स्टेबल बिल्कुल नहीं। अगर ये स्टेबल होता तो पाई एक्सेप्ट करने की ज़रूरत पड़ती नहीं पड़ती इसे, तो स्टेबल नहीं है इसलिए, इसलिए यहाँ पे जो लिगेंड होते हैं इनकी एनर्जी कम नहीं होती, बल्कि इनकी एनर्जी थोड़ा क्या होती है, ज़्यादा होती है। मतलब इसके थोड़ा कंपेरेबल एनर्जी होती है इसके जो टी टू जी होता है, लिगेंड का जो टी टी टू जी होता है। ईजी हम क्यों नहीं लिख रहे, क्योंकि ईजी ने तो कंबाइन करना ही नहीं है, टी टू जी वाले ने कंबाइन करना है, क्योंकि पाई की बात कर रहे हैं। यहाँ पे ये देखिए, ये क्या था हमारे पास, स्टेबल था, यहाँ पे जो लिगेंड था स्टेबल था हमारे पास, इसलिए डोनेट कर पा रहा है, ठीक है। स्टेबल नहीं होता डोनेट नहीं कर पाता, ठीक है। थोड़ा स्टेबल था इसलिए इसकी एनर्जी डाउन है, ठीक है। तो यहाँ पे ये थोड़ा स्टेबल नहीं है, इसकी एनर्जी थोड़ा ज़्यादा होती है, इतनी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अब देखिए, तो यहाँ पे जो होगा हमारे पास टी टू जी और टी टू जी, इन दोनों ने कंबाइन करा तो ये आ गया हमारे पास टी टू जी बॉन्डिंग वाला। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। और जो ये आ गया हमारे पास अगला एंटी बॉन्डिंग वाला, एंटी बॉन्डिंग वाला ये चल जाता है हमारे पास एंटी बॉन्डिंग वाला, ठीक है। तो टी टू जी हो गया हमारे पास और T two G star anti bond anti bonding वाला हमारे पास ये चल जाता है यहाँ पे, कोई दिक्कत तो नहीं है। और जो ईजी है वो तो हमारा बॉन्ड बना ही नहीं रहे हैं, ईजी वाले बॉन्ड हमारे पास क्या है, बना ही नहीं रहे हैं, तो यहाँ पे ईजी स्टार हो गया हमारे पास एंटी बॉन्डिंग वाला ये, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पे बात करें, ये एनर्जी गैप, ये नहीं है एनर्जी गैप, क्योंकि यहाँ पे ईजी स्टार नीचे है, तो हमने क्या देखना है, टी टू जी और ई जी के बीच का गैप देखते हैं। तो यहाँ पे एनर्जी गैप हमारा क्या है, ये है, तो डेल ओ हमारे पास ये है यहाँ पे। तो आपको ये डायग्राम बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। यहाँ पे इसकी एनर्जी ज़्यादा होती है, इतना आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे लिगेंड की एनर्जी ज़्यादा होती है, इस वजह से डायग्राम ऐसे बनता है मोलिकुलर ऑर्बिटल डायग्राम, और इसके इसके वजह से क्या हुआ, डेल ओ जो होता है बढ़ जाता है, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। तो सबसे इसमें तो हमारा कंक्लूजन क्या निकला कि जो सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है, जो सबसे ज़्यादा क्या होती है, एनर्जी होती है। अगर मैं बात करूं सबसे ज़्यादा डेल ओ किस में होता है, पाई एक्सेप्टर में, तो सबसे ज़्यादा होता है पाई एक्सेप्टर, पाई एक्सेप्टर में डेल ओ क्या होता है, सबसे ज़्यादा होता है, दे, आप यहाँ पे देख रहे होंगे। और यहाँ पे देखिए डेल ओ सबसे कम है, बहुत ही कम है यहाँ पे डेल ओ, ठीक है। और आपने जो सिग्मा डोनर वाला पढ़ा था उसमें जो डेल ओ था वो थोड़ा ज़्यादा था, पर इससे ज़्यादा नहीं था, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको दिख रहा होगा साफ साफ डायग्राम से, ठीक है। तो जो वहाँ पे डेल ओ है वो थोड़ा इससे कम है, लेकिन इससे ज़्यादा है। तो इसके बाद किसमें होता है, सिग्मा डोनर में। इसके बाद जो होता है हमारे पास सिग्मा, सिग्मा बॉन्डिंग या सिग्मा डोनर बोलो, तो इसमें हमारे पास क्या होता है, डेल ओ की वैल्यू होती है। इसके बाद सबसे कम होती है किसमें, जो पाई डोनर होता है। पाई डोनर में क्या होती है, सबसे कम होती है किसकी वैल्यू, डेल ओ की वैल्यू। तो इसी वजह से जो, जो पाई एक्सेप्टर होते हैं वहाँ पे डेल ओ की वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है, स्प्लिटिंग सबसे ज़्यादा होती है, इसी वजह से उनको बोलते हैं हम स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। आ गई बात समझ में। और इसीलिए हमारे पास पाई डोनर वालों को हम क्या बोलते हैं, वीक फील्ड लिगेंड, क्योंकि डेल ओ वहाँ पे बहुत कम होता है और डेल ओ बहुत कम होने की वजह से वन टू थ्री चौथा इलेक्ट्रॉन हमारा ऊपर चल जाता है, यहाँ पे पेयरिंग नहीं होती है। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो अगर मैं एक केस लूँ, अगर मैं आपको एग्जाम्पल की बात करूँ, जो सी एस थ्री है और सी सिक्स एच फाइव है हमारे पास, सी एस थ्री नेगेटिव और सी सिक्स एच फाइव है हमारे पास। कभी कभी क्वेश्चन आता है कि ये जो हमारे पास स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है हमारे पास किस वजह से, तो यहाँ पे हमारे पास ये सिग्मा डोनर होते हैं। क्या होते हैं ये, ये दोनों के दोनों क्या होता है, सिग्मा डोनर होते हैं, इसलिए वजह से, इसी वजह से क्या होते हैं हमारे पास स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के उसमें आते हैं, ठीक है। तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि जो पाई डोनर होंगे, पाई डोनर कौन होंगे, मैंने कंडीशन बता दी आपको। पाई डोनर वालों की सबसे कम स्प्लिटिंग एनर्जी होती है, इसलिए उन्हें वीक फील्ड में आते हैं। पाई एक्सेप्टर वालों की स्प्लिटिंग एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए उन क्या आते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड में आते हैं, ठीक है। तो ऑक्टाहेड्रल का केस में आपको पता चल गया होगा। टेट्राहेड्रल का केस हमें ज़रूरत नहीं है पढ़ने की, क्योंकि इसलिए ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप वहाँ से हमें, वहाँ से भी हमें ये पता लगा कि ligand field theory ने बताया था कि वहाँ पर डेल ओ कम होता है, हर केस में वहाँ पर क्या होता है, डेल ओ कम होता है, ठीक है। इसी वजह से यहाँ पे strong field ligand weak field ligand का केस नहीं आता है। तो वहाँ पे हमारा डेल ओ यहाँ पे कम ही होता है, तो इसलिए यहाँ पे इतना ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं है टेट्राहेड्रल का केस देखना, ठीक है। तो आपको एल एफ टी समझ में आ गई होगी ऑक्टाहेड्रल के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, जितने से जितने ज़्यादा बच्चों तक हो सके उतने ज़्यादा बच्चों तक ये वीडियो पहुंचाए। और अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, कलर, कलर स्पेक्ट्रा। जो कलर होता है हमारा किसी में इंटेंस होता है, किसी में कम इंटेंस होता है, किसी में इंटेंसिटी ज़्यादा होती है, ऐसा क्यों होता है, तो उसको हम बिल्कुल अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में। कोई भी आपको डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।